हेलो एवरीवन, पार्ट नाइनटीन की शुरुआत में हम लोग देखते हैं कि चिह्योन ने गोली मार दी होती है जो कि चोंग को लगती है एंड सारे पुलिस वाले मिलकर चिह्योन को पकड़ लेते हैं एंड चोंग झुंझे की बाहों में बेहोश हो जाती है तो उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है। यहाँ पर चिह्योन को पछतावा हो रहा होता है अपनी गलती का, क्योंकि उसने अपनी माँ का साथ दिया था, जो कि इस की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा पछता रहा होता है। तो वो कांच की बोतल लेता है जिसमें जहर होता है, वो पी लेता है। फिर कांग जियोन के पास पुलिस वाले आकर उसे बताते हैं कि चिह्योन मर गया है। तो ये सुनकर तो कांग जियोन बौखला जाती है, क्योंकि जिस बेटे की वजह से उसने इतने बुरे बुरे काम किए थे वो बेटा ही अब नहीं बचा। चिह्योन का जो पहले वाला कैरेक्टर था उसे देखकर हमें लगता है कि चिह्योन की मौत का कारण तो कांग जियोन ही थी, क्योंकि उसकी ही वजह से चिह्योन नेगेटिव कैरेक्टर में आ गया था। यहाँ हॉस्पिटल पर चोंग को अभी भी होश नहीं आया होता है। फिर चोंग से मिलने के लिए झुंझे की माँ आती है तो वो झुंझे को बताती है कि चोंग मुझसे पता नहीं क्यों अजीबोगरीब बात कर रही थी, तो मैंने उसे एक स्टोरी सुनाई थी। एंड वो स्टोरी कुछ इस तरह से होती है जिसमें एक लड़का समंदर में गया था एंड उसका जहाज़ पानी में डूब गया डूबने लगा था, तो एक जलपरी आकर उसकी मदद करती है। फिर वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं एंड उसकी शादी होती है। एंड शादी के बाद उसके बच्चे भी होते हैं, उनमें से आधे पानी में चले गए एंड आधे ज़मीन पर ही रहे। एंड ज़मीन पर रहने वाले बच्चे समंदर में रहने वाली जलपरियों से बात करके गांव वालों की मदद करते हैं कि आज तूफान आने वाला है, आप मत जाइए, इस तरह से। एंड वो गांव के मसीहा बन जाते थे। फिर यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि आ, मिस्टर नाम से मिलने के लिए झुंझे नामदू आते हैं, जहाँ पर मिस्टर नाम अपना पुराना जन्म देख रहे होते हैं, जिसमें पार्क मू यानी कि हमारा इस ज़माने वाला नामदू उसकी मदद करता है, क्योंकि अब सेहवा एंड दामरियोंग तो मर चुके होते हैं, ये उसके बाद का सीन है। एंड तभी प्रेजेंट टाइम में मिस्टर नाम को भी होश आ जाता है एंड उसके बाद थोड़ी देर में चोंग को भी होश आ जाता है। फिर यहाँ पर हमें पुराने ज़माने का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सेहवा एंड दामरियोंग की मौत हो चुकी होती है एंड पार्क मू यानी नामदू एक प्लान बनाता है जिसमें वो प्रमुख को मार देता है, क्योंकि पार्क मू यानी कि नामदू अपने डैड की मौत का बदला लेना चाहता था मादेयंग से, इसलिए वो मादेयंग को मार देता है। एंड तभी हम देखते हैं कि मादेयंग ये सारे विजन्स देख रहा होता है। सेक्रेटरीज भी ऑफिस में होता है, तो वो सेक्रेटरीज को मारने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी वहाँ पर चुंजे आ जाता है एंड उसके पीछे पुलिस वाले होते हैं, तो मादेयंग रंगे हाथ पकड़ा जाता है। फिर हमें यहाँ पर दिखाया जाता है कि चासीहा एंड तेओ रास्ते पर चल रहे होते हैं एंड बर्फ़ भी गिर रही होती है, तो तेओ एक सेल्फी लेता है तो चासिहा उसका फ़ोन झटक कर देखने लगती है कि कैसी फ़ोटो आई। एंड जब वो फ़ोटोज़ को देखती है तो उसमें तो सारे फ़ोटोज़ चोंग के ही होते हैं। तो वो मामला समझ जाती है कि तेओ मुझे नहीं पर चोंग को पसंद करता है एंड अब तक वो उसे उल्लू बनाता आ रहा है। तो वो वहाँ से चली जाती है एंड कहती है कि मेरा पीछा मत करो, मेरा पीछा मत करो। एंड पीछे देखती है तो कोई स्टॉकर होता है एंड तभी वहाँ पर तेओ आ जाता है एंड चासिहा को बचा लेता है। एंड चासिहा तो यहाँ पर डरी होती है उस स्टॉकर का चेहरा देखकर एंड रोने लगती है। तो तेओ उसे संभालता है एंड फिर वो दोनों इतने करीब होते हैं कि तेओ फिर उसे किस कर लेता है। अब सब कुछ ठीक है तो भाभी जी एंड उसका पतिदेव चुंजे की माँ से मिलने के लिए घर पर आते हैं, जहाँ पर नामदू एंड चुंजे एंड चोंग को देखकर उसे याद आने लगता है। तो चोंग उसे साइड में ले जाकर उसकी सारी मेमोरीज इरेज कर देती है। एंड फिर जब वो लोग बाहर आते हैं तो उन लोगों को तो कुछ भी पता नहीं होता। तो फिर नामदू कहता है कि अरे वाह चोंग, तुम तो बड़ी कमाल की हो। यहाँ पर चोंग के दिल में दर्द हो रहा होता है एंड ये बात चुंजे भी नोटिस कर लेता है। उसके बाद अगले दिन घर पर कोई नहीं होता, सिर्फ चुंजे एंड चोंग ही होते हैं, क्योंकि वो दोनों घर पर ही डेट करने वाले होते हैं। क्योंकि चोंग की तबीयत अभी भी ठीक नहीं हुई है तो वो लोग बाहर नहीं जा सकते। एंड फिर ये दोनों घर वाली डेट एंजॉय ही कर रहे होते हैं कि चुंजे चोंग से कहता है कि तुम्हें अब वापस समंदर में चले जाना चाहिए अपना इलाज करने के लिए, क्योंकि वही है तुम्हारा इलाज, वरना तुम यहाँ पर मर जाओगी। एंड उसे एक कंगन भी देता है एंड चोंग को भी उसकी बातें सही लगती है। फिर चोंग चुंजे को किस करके उसकी सारी मेमोरीज मिटा देती है, क्योंकि चोंग नहीं चाहती थी कि उसके जाने के बाद चुंजे उसकी याद में रोए एंड दुखी हो। एंड ये एपिसोड यहीं ही ख़त्म हो जाता है। अगर गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलना। एंड ये स्टोरी आपको अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना, ठीक है। Bye bye.